बच्चों, आज सत्य कविता का दूसरा अंश हम पढ़ने जा रहे हैं। जैसे शमी वृक्ष के तने से टिक कर न पहचानने में पहचानते हुए विदुर ने धर्मराज को निर्निमिष देखा था अंतिम बार, और उनमें से उनका आलोक धीरे धीरे आगे बढ़कर मिल गया था युधिष्ठिर में। सिर झुकाए निराश लौटते हैं हम कि सत्य अंत तक हमसे कुछ नहीं बोला। हाँ, हमने उसके आकार से निकलता वह प्रकाश पुंज देखा था। हम तक आता हुआ, वह हम में विलीन हुआ या हमसे होता हुआ आगे बढ़ गया। यहाँ कवि विष्णु खरे बताते हैं कि जब युधिष्ठिर विदुर का पीछा करते हैं, विदुर विदुर के पीछे लगातार भागते रहते हैं सत्य की खोज में, वह जानना चाहते हैं कि विदुर कब तक उनसे बात नहीं करेंगे, अर्थात सत्य कब तक उनसे मुँह मोड़ेगा, अनदेखा करेगा उनकी। वह एक कह सकते हैं दृढ़ प्रतिज्ञ है उस सत्य को जानने के लिए, उस सत्य का आत्मसात करने के लिए। फिर वो कहते हैं विष्णु खरे कि जब युधिष्ठिर उनका पीछा नहीं छोड़ते, सत्य को जानने के लिए बीहड़ जंगलों में उनके पीछे पीछे चले जाते हैं और एक आखिरकार जब ठिठकते हैं विदुर और उन्हें कहीं और देखती हुई नज़र से देखते हैं तो उन्हीं में से एक हल्का सा प्रकाश आके उनमें समा जाता है, किसमें? युधिष्ठिर में। तो वही वो कहते हैं, जैसे शमी वृक्ष के, शमी एक वृक्ष का नाम है, उस वृक्ष के तने से टिक कर, वृक्ष के जब तने से अपने पीठ को टिका कर कौन विदुर खड़े हो जाते हैं, न पहचानने में पहचानते हुए विदुर ने धर्मराज को निर्निमेष देखा था अंतिम बार। विदुर बहुत अच्छे से जानते हैं युधिष्ठिर को, लेकिन इस प्रकार देख रहे हैं जैसे वो पहली बार देख रहे हों किसी व्यक्ति को, उस धर्मराज को जो कुंती नंदन है। निर्निमेष आँखें झपकाए बिना अपलक देखना, ठीक है, इस प्रकार देख रहे हैं जैसे कोई छोटा बच्चा किसी को पहचाने का प्रयास करता है कि हाँ, अपनी स्मृति पटल में जाके खोजता है कि हाँ ये चेहरा मैंने पहले भी देखा है। उसी प्रकार मानो विदुर धर्मराज को पहचानने का प्रयास कर रहे हैं और उनमें से उनका आलोक, उनमें से मतलब किसे, विदुर में से उनका ही आलोक अर्थात प्रकाश धीरे धीरे आगे बढ़कर किससे मिल जाता है? युधिष्ठिर में। अर्थात युधिष्ठिर सत्य को जान जाते हैं। सिर झुकाए निराश लौटते हैं हम एक सामान्य मनुष्य की बात यहाँ पर फिर शुरू करते हैं, विष्णु खरे वो कहते हैं, हम जैसे सामान्य मनुष्य बहुत निराश हो जाता है जब बहुत ज़्यादा सत्य की खोज में वो लगा होता है, जानने का प्रयास करता है, लेकिन जब उसे नहीं मिलता तो वो हताश निराश हो जाता है। और सत्य अंत तक हमसे कुछ नहीं बोला। हमें ये लगता है कि हमने तो सत्य को जानने का या सच किसी भी बात का, किसी भी वस्तु के रहस्य को, उसके सत्य को जानने का हमने प्रयास किया, लेकिन हमें वह, उसका अंतिम सत्य हमें नहीं मिला। हम हताश हो जाते हैं, वहाँ से वापस लौटने लगते हैं ये सोचकर कि सत्य हमसे नहीं बोला। हाँ, हमने उसके आकार से निकलता हुआ प्रकाश पुंज देखा था। हम बहुत करीब पहुँच चुके होते हैं उस सत्य के, उस सच्चाई के, किसी भी तथ्य की, किसी भी बात की सच्चाई के, लेकिन आखिर आखिर पहलू, आखिरी छोर तक पहुँचने से पहले मानो हम निकल जाते हैं, वापस मुड़ लेते हैं। वह हम में विलीन हुआ या हमसे होता हुआ आगे बढ़ गया, हमें पता ही नहीं चल पाता। हम कह नहीं सकते, ना तो हम में कोई स्फुरण हुआ, ना ही कोई ज्वर, किंतु शेष सारे जीवन हम सोचते रह जाते हैं, कैसे जाने कि सत्य का वह प्रतिबिंब हम में समाया या नहीं। हमारी आत्मा में जो कभी-कभी दमक उठता है, क्या वह उसी की छुअन है? मतलब वो कहते हैं कि सत्य को जब हम जान लेते हैं तो कोई एकदम से ज्वार भाटा या एकदम कप कपी या स्वर्ण, जैसे आप देखते हैं ना टीवी में कोई किसी में घुसता है तो वो इंसान कांपने लगता है, एक आ, कह सकते हैं कंपन उसमें उत्पन्न होता है या एकदम बिल्कुल हिल जाता है। ऐसा कुछ नहीं होता। सत्य बहुत ही, क्योंकि वो सत्य है और धीरे धीरे वो आत्मसात होता चला जाता है। मनुष्य को बिल्कुल इसका आभास भी नहीं होता कि वह एक सत्य की पराकाष्ठा को छू चुका है। तो ना तो स्फुरण होता, ना कंपन होता है, ना ही किसी प्रकार का ज्वर आना या कोई शरीर में बदलाव आता है। तो हमें पता ही नहीं चलता कि सत्य कब हमें प्रवेश कर गया है। कैसे जाने कि सत्य का प्रतिबिंब, मतलब उसकी वह छाया हमारे अंदर समा गई है। हम सारा जीवन सोचते रह जाते हैं हमारी आत्मा में। लेकिन जब हम कभी गलत और सही में सत्य का चुनाव करते हैं, उसकी तरफ दौड़ते हैं, उसकी पराकाष्ठा को, उसकी शाश्वतता को महसूस करते हैं और उसका साथ देते हैं, तब हमें लगता है, हमारी आत्मा को यह आभास होता है कि हमने सत्य को जान लिया है। वह जो छुअन थी वह सत्य की ही छुअन थी, मतलब उसका स्पर्श था। जैसे विदुर कहना चाहते तो वही बता सकते थे। सोचा होगा माथे के साथ अपना मुकुट नीचा किए हुए युधिष्ठिर ने खांडव प्रस्थ से इंद्रप्रस्थ लौटते हुए। जब विदुर जो युधिष्ठिर हैं, उन्हें विदुर से सारी सच्चाई का ज्ञान हो गया, सारे सच का आभास हो गया उनके अंदर शाश्वत सत्य प्रवेश कर गया। तब वह सोच रहे थे मतलब झुके हुए सिर के साथ जब वापस लौटते हैं, इंद्रप्रस्थ उनकी जो राजधानी है, जो खांडवप्रस्थ इंद्रप्रस्थ में तब्दील हुआ था, जब वहाँ लौटते हैं तो वो सोचते हैं कि इस सब बातों को विदुर उन्हें पहले भी तो बता सकते थे, उन्हें अपने पीछे इतना क्यों दौड़ाया या इतना क्यों उन्हें परेशान उन्होंने किया। लेकिन अगर देखें तो अगर वो इतनी आसानी से बता देते, हर एक सच्चाई का ज्ञान उन्हें करा देते तो उस सत्य को या विदुर को कैसे पता चलता कि युधिष्ठिर सही पात्र हैं जिन्हें सच्चाई का ज्ञान कराया जा रहा है। इसलिए वो कहते हैं कि सत्य ये जानना चाहता है कि जिस पात्र में, जिस व्यक्ति के पास वो पहुँच रहा है, वो इस योग्य है भी या नहीं। मैं हमेशा क्लास में कहती हूँ ना कि हाँ, पात्र और कुपात्र, जब हर शिक्षक देना जानता है, बहुत सारा ज्ञान का भंडार आपको सौंप रहा होता है। अब आप कैसे पात्र हैं, किस तरह आप उस चीज़ को ले रहे हैं अपने भीतर, उसी चीज़ के लिए हमारा कार्य हमें पढ़ाना है। लेकिन जब कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं वहाँ पर उस चीज़ को देखा जाता है जो जिस व्यक्ति को ये ज्ञान दिया जा रहा है वो इस योग्य है या नहीं। ठीक है, कविता आपको समझ।